अध्यात्मवादी सच्चा वो होता है जो जिसको मानता है फिर उसको जीवन में उतारता है। अगर आपने उसको माना है तो जीवन में उतारना चालू करिए। कभी नहीं समझ पाते कि अध्यात्म किसको कहते हैं। अधि आत्मानम इति अध्यात्म। जो आत्म आत्म जगत की विद्या है वो अध्यात्म है। जिसमें परमात्मा प्रतिष्ठित है वह अध्यात्म है। योगेश्वर श्री कृष्ण कहते हैं कि जो अध्यात्म है उस विद्या के रूप में मैं प्रतिष्ठित हूं। अध्यात्म विद्यानाम विद्या विद्यानाम अध्यात्म विद्या। भगवान कृष्ण दसवें अध्याय में कहते हैं विभूतियों में मैं अध्यात्म विद्या के रूप में प्रतिष्ठित हूं। जब भगवान स्वयं कृष्ण स्वयं प्रतिष्ठित हैं तो अध्यात्म को समझना पड़ेगा कि अध्यात्म वो नहीं है जो आज दिखाई पड़ता है। धर्म तंत्र के खंडहरों के रूप में, धर्म तंत्र के विभिन्न स्थापित मंचों के रूप में, विभिन्न मंदिरों के रूप में, मस्जिदों के रूप में, गिरजाघरों के रूप में, यह अध्यात्म का कलेवर है, धर्म का कलेवर है। कर्मकांडों के रूप में भी नहीं, रीति रिवाजों के रूप में भी नहीं, मूढ़ मान्यताओं के रूप में भी नहीं। धर्म तो ऐसा छाया पड़ा है हमारे देश में, कण कण में छाया पड़ा है। युवा को वो अध्यात्म समझना पड़ेगा जो स्वभाव संवेदना की प्रतिमूर्ति है, जो करुणा की बात करता है, जो जन जन की सेवा की बात करता है, वो अध्यात्म। वो अध्यात्म यदि समझ में आ जाएगा तो फिर आप उस अध्यात्म को भूल जाएंगे जिस अध्यात्म को आज परिभाषित किया जा रहा है। योगेश्वर श्री कृष्ण ने जो परिभाषा की, वो योगेश्वर श्री कृष्ण ने परिभाषा की कि अध्यात्म जो है सही अर्थों में वो है जो जीवन में आदर्शों को, उत्कृष्टताओं को जीवन में जीने की बात जो सोची जाती है वो अध्यात्म है। और वो अध्यात्म यदि जिया जाता है तो आदमी साकार प्रतिमूर्ति के रूप में दिखाई पड़ता है। प्रशांतात्मा विगत भी ब्रह्मचारी व्रते स्थित, भगवान कृष्ण कहते हैं प्रशांत आत्मा, हमेशा शांत रहने वाला व्यक्ति जिसका मन हमेशा शांत हो, विगत भी, सबसे बड़ा पाप इस दुनिया में है तो भय। भय से मुक्त होकर के जीवन जीने वाला व्यक्ति, भय मुक्त होकर जीवन जीने वाले व्यक्ति, वो सबसे अच्छा श्रेष्ठ। ब्रह्मचारी व्रते स्थित, ब्रह्म को आचरण में जीने वाला, इसकी परिभाषा लोगों ने गलत ढंग से कर दी। ब्रह्म को आचरण में जीने वाला, जब ब्रह्म ही सब कुछ है तो फिर गलत काम कैसे होगा? जो कुछ भी होगा नियमित होगा, जो कुछ भी होगा व्यवस्थित होगा। हम लोग उस चीज को नहीं समझ पाते, इसलिए हम लोग ब्रह्मचर्य की परिभाषा अपने अपने ढंग से करते हैं। हम लोग ब्रह्मचारी व्रते स्थित, ये भगवान कृष्ण गीता में कहते हैं, ये है यो, योगी की परिभाषा, सच्ची योगी की परिभाषा। योगी वो होता है जो अपने जीवन में, अपनी अपने कण कण में, अपने रोम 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 में परमात्मा को जीता है। क्यों? परमात्मा है ना, हर जगह परमात्मा है। जब वही परमात्मा है तो फिर मैं गलत काम कैसे कर सकता हूँ? इसलिए अध्यात्मवादी कभी गलत काम नहीं करेगा। अध्यात्मवादी से कभी किसी का अपमान नहीं होगा। अध्यात्मवादी कभी किसी बड़े का अपमान नहीं करेगा, छोटे का प्यार, छोटे को प्यार देने से नहीं रोकेगा अपने आप को। अध्यात्मवादी दूसरे का भी सम्मान करेगा, हमेशा एक दूसरे के साथ मिलकर के चलेगा। ये अध्यात्मवादी यदि है तो ये सच्चा युवा है। इसी युवा से गुरुदेव ने अपेक्षा की है। मित्रों, अध्यात्म के सूत्र जब जीवन के नियमों में, रोजमर्रा के जीवन में उतरने लगेंगे तो ये मान करके चलिए आप कि हमारा अध्यात्म जो है वो जीवन की हर श्वास में बोलने लगेगा। ऐसा अध्यात्मवादी युवा हमें चाहिए जो अध्यात्म को जीवन में उतारे और ये न कहे कि मैं घर छोड़ने की बात कह रहा हूं। निजी जीवन क्रियाकलापों में अध्यात्म को प्रतिष्ठित कर लें युवा, तो घर में बैठ कर के भी वो काम कर सकते हैं, घर में बैठ कर के भी भगवान का काम कर सकते हैं। और कभी जरूरत नहीं किसी को, जब जहां जरूरत पड़ेगी वहां हम लोग, हम, हमारे जैसे लोग हैं ना, छीना छीन के ले जाने वाले, हमें जब जरूरत पड़ेगी तो हम उठा के ले आएंगे आपको। परंतु आप अपने घर में बैठ के भी काम कर सकते हैं। आपको जहां बैठना है वहां बैठ के आप काम करेंगे। अध्यात्म के लिए कोई कोना ढूंढने की जरूरत नहीं है, अध्यात्म के लिए घर को ही तपोवन बनाने की जरूरत है। आप घर को तपोवन बना के बनाने की जरूरत है, समझिए पहले। हिमालय पे जाने की जरूरत नहीं है, हिमालय को घर में लाने की जरूरत है। अगर आप घर में उसको बना लेंगे, घर में स्थापित कर लेंगे, तो आप देखिए कि आपको मिलता चला जाएगा। जो परम पूज्य गुरुदेव ने अध्यात्म की परिभाषा दी, श्री राम, श्री कृष्ण, उपनिषद, उसके बाद मैं अपनी बात कहता हूं। गुरुदेव ने जो परिभाषा दी वैज्ञानिक अध्यात्मवाद की परिभाषा दी, साइंटिफिक Spirituality, वैज्ञानिक अध्यात्मवाद। जो अध्यात्म विज्ञान की कसौटी पर कसा जा सके वो अध्यात्म परिष्कृत अध्यात्म, वो जीवन में उतरेगा तो दिखाई पड़ेगा। और इसको उन्होंने सबके जीवन परिभाषित कर दिया। मित्रों, इतने लोग वैज्ञानिक अध्यात्मवाद की आज बातें करने लगे हैं, पर किसी का दिमाग साफ नहीं है। वैज्ञानिक अध्यात्मवाद परम पूज्य गुरुदेव ने परिभाषित किया और उन्होंने कहा अध्यात्म जीवन की मूल धुरी है और विज्ञान संसाधनों की भाषा समझता है, तो विज्ञान के संसाधनों का उपयोग किया जाना चाहिए। गुरुदेव विज्ञान को नहीं नकारते, पर गुरुदेव विज्ञान को प्रमुख मानने की बात नहीं करते हैं, गुरुदेव विज्ञान को साधन मानने की बात करते हैं। विज्ञान के माध्यम से अध्यात्म को परिभाषित करिए। अध्यात्म और विज्ञान दोनों एक दूसरे के जोड़ीदार बनेंगे, दोनों मिलकर के साथ चलेंगे तो यात्रा अच्छी विलक्षण होगी। इसलिए परिष्कृत अध्यात्म यानी विज्ञान सम्मत अध्यात्म, अध्यात्म परिष्कृत हो और विज्ञान सम्मत हो, और विज्ञान अध्यात्म सम्मत हो। विज्ञान अध्यात्म की वर्जनाओं को, मर्यादाओं को माने और उसका अनुशासन माने, उसके नियंत्रण में चले, तो निश्चित रूप से दोनों मिलकर के साथ चलेंगे तो यात्रा अच्छी होगी, यात्रा सुगम होगी। और परम पूज्य गुरुदेव ने उसी यात्रा को आरंभ कराया।
हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Pariwar को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि Gayatri Pariwar की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।